गुड मॉर्निंग गाइस, मैं अनुज स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार exampur में। तो दोस्तों मैं आपके सामने आ चुका हूं फिर से उसी एनर्जी के साथ, और आज हम कवर करने वाले हैं आपके बहुत अच्छे अच्छे वर्ड, सिनोनियम, एंटोनियम। और ये वर्ड अक्सर आपके एग्जाम में आते हैं, लेकिन आज क्या ऐसा डिफरेंट होने वाला है, जैसा कि आपको बताया गया कि आज कुछ डिफरेंट होने वाला है। डिफरेंट ये कि जैसा कि सभी लोग जानते हैं, साइंटिफिक तौर पे हमारा जो माइंड है वो Images में सोचता है। आप आप सभी लोग इस बात को बेहतर तरीके से जानते हैं। अगर हमें भी कोई भी चीज़ अगर हमें इमेज में मिल जाए, सपोज कीजिए अगर कोई हमें चीज़ इमेज में मिल जाए तो वो हमें एक लंबे टाइम तक मेमोराइज रहती है। क्लियर हो रही है बात यहाँ तक? तो इसलिए सोचा गया कि आपके लिए कुछ नया सा एक्सपेरिमेंट करके देखते हैं, और इसमें आप सब लोग कोऑपरेट करेंगे कि क्या ये बात सही है, क्या ये जो नया एक्सपेरिमेंट किया गया वो सही जा रहा है। वैसे मुझे उम्मीद है कि आप आज इस क्लास को अटेंड करना पूरे दिल से, पूरे मन से, बहुत अच्छे से हंसते हुए अच्छे से करेंगे, बिल्कुल मस्ती से, कोई भी टेंशन मत लेना, और अपने माइंड पे थोड़ा सा जोर देना और क्यूरियस रहना। जैसे मैं आपके सामने इमेज लाऊंगा तो क्यूरियस रहना अपने सामने कि क्या हो सकता है, अब क्या हो सकता है इसका इमेज, क्या हो सकता है इसका मीनिंग। आप गलत सोचे सही सोचे कोई भी दिक्कत नहीं है, लेकिन ज़रूरी है कि आप सोचें। क्लियर हो रही है बात यहाँ तक? तो विजुअलाइज टेक्निक पर आज हम काम करने वाले हैं। ट्रिक भी आपको बताई जाएगी, ट्रिक भी टेंशन मत लो, ट्रिक का जो अपना फंडा है वो नहीं छोड़ेंगे, ट्रिक भी आपको बताई जाएगी, बिल्कुल परेशान मत होना, बहुत मस्त तरीके से आज हम काम करने वाले हैं। क्लियर हो रही बात? और पहली बता रहा हूँ एक बात को, सभी लोग लाइक लाइक करने में कोई भी कंजूसी नहीं रखेंगे। अगर चीज़ें पसंद आ रही हैं, बेहतर लग रहा है तो प्लीज़ सभी लोग लाइक करेंगे। तो बिल्कुल भी टाइम नहीं गंवाते हैं, सर से बोलता हूँ पहली इमेज लगा दीजिए। ओके चलिए शाबाश। तो आपके सामने पहली इमेज आ चुकी है। इस इमेज को देख करके क्या सोच सकते हैं आप? इतना समझ गए आप कि जज साहब ने ऑर्डर दिया। ऑर्डर किस लिए? कि भैया उन्होंने सबूत मांगे कि पिंटू भाई, अरे पिंटू भाई जा करके सबूत लेकर के आओ, चीजों को स्पष्ट कर दो, क्लियर कर दो, वरना आपको जेल में डाल दिया जाएगा, क्योंकि आपने पांच रुपए चुराए थे लाला जी की दुकान से, इसलिए आपको सबूत लाना है कि आपने नहीं करा ऐसा। तो इस इमेज को देख करके हमें इतनी बात क्लियर हो रही है कि किसी चीज को जज जो है वो सबूत मांग रहा है, स्पष्ट करने की कोई यहाँ पर बात हो रही है। क्लियर हो रही बात? अब जरा, अब इतनी बात हमारे माइंड में बैठ जाए, इतनी बात बैठ जाए तो यही हमारे लिए सफिशिएंट है। अब देखिए आपके सामने वर्ड आएगा, सर वर्ड वाली इमेज लगा दीजिए, शाबाश। अब देखिए आपके सामने यहाँ पर आ गया वर्ड। ओके, अब देखिए मैं क्या कहना चाह रहा था। पहले आपके माइंड में इमेज आई जज साहब वाली, अब आपके सामने यहाँ पर पूरा स्ट्रक्चर आ गया, यानी कि वर्ड, उसका सिनोनियम, उसका एंटोनियम और एग्जाम्पल। क्लियर हो रही बात? आखिर इमेज से क्या फायदा हुआ? आपने माइंड में एक इमेज बनाई कि यहाँ कुछ दिखाने की बात हुई है और उससे रिलेटेड वर्ड है हमारा इवेंट्स। क्या है हमारा वर्ड यहाँ पर? इवेंट्स। ठीक है, हमारा वर्ड क्या है यहाँ पर? इवेंट्स। क्लियर हो रही बात यहाँ तक?
ओके, इविंस, तो मैंने जैसा बोला कि जज साहब ने क्या कहा था, किसी चीज को दिखाने के लिए, तो इविंस का मतलब क्या होता है, किसी भी चीज को शो करना, किसी भी चीज को दिखाना, है ना। ये वर्ड आया था आपका, अगर आपने दो मिनट वाली वोकैब याद करी हो तो ये वर्ड आया था। इसका एक और मीनिंग होता है किसी भी चीज को स्पष्ट करना। क्या होता है, स्पष्ट करना। एक सु-, एक मैगी वोकैब की सीरीज आई थी पहली वाली, उसमें ये वर्ड आया था। अब देखिए इसकी ट्रिक पर आ जाते हैं, ठीक है, इसको भी आप नोट कर लीजिएगा। ट्रिक क्या है इसकी, एविडेंट। चीज़ों को समझने की कोशिश करना। पहले तो आपके सामने इमेज को लाया गया, जज साहब वाली इमेज। अब आपको समझ में आ गया कि इस इमेज का मतलब क्या है। इस इमेज का मतलब है इवेंट्स। तो आपके सामने जो इमेज लाई गई थी जज साहब वाली, वो जज साहब बोल रहे थे कि भाई सब पिंटू भाई सबूत दिखाओ, स्पष्ट करो अपने केस को, तभी आपको क्या किया जाएगा, छोड़ा जाएगा, सॉल्व किया जाएगा। क्लियर हो रही बात यहाँ तक? तो इस तरीके से आपको यकीन मानिए, आप प्रैक्टिस करोगे ना, इस वीडियो को बार बार देखोगे, इमेज देख करके वर्ड निकलेंगे नेक्स्ट टाइम से। अच्छा ये वर्ड ये हो सकता है, इवेंट्स हो सकता है, यहाँ पर एविडेंट हो सकता है, सबूत हो सकता है, जज हो सकता है। ऐसे ऐसे वर्ड बनाओगे ना, यकीन मानिए बहुत आगे जाओगे। चलिए तो इसके बारे में क्या लिखा हुआ है, अभी सिनोनिम पर आते हैं। सिनोनिम यहाँ पर लिखा हुआ है डिक्लेयर, डिस्क्लोज, मतलब वही किसी चीज़ को बताना, सही करना, दिखाना, स्पष्ट करना, डिस्क्लोज करना, है ना, सबके सामने खोल कर रख देना, ठीक है। एंटोनिम पर आएंगे तो यहाँ पर कंसील, कंसील का मतलब होता है छिपाना। क्या होता है, किसी भी चीज़ को छिपाना, है ना, ये आपका है एंटोनियम, तो इसका मतलब क्या होता है आपका, छिपाना। क्लियर हो रही है बात यहाँ तक? और दूसरा आपका एंटोनियम है हाइड, दोनों का मतलब क्या है, छिपाना, ठीक है। एग्जाम्पल पर आएंगे तो वो बोल रहा है यहाँ पर ही कन, ही यहाँ पर है evinced great sorrow for what he had done. तो उसने क्या काम करा, बहुत ज़्यादा सौरो दिखाया, जिसके लिए बहुत ज़्यादा दुख दिखाया, स्पष्ट किया अपने आप के दुख को, what he had done, जो उसने किया था। क्लियर हो रही बात, क्लियर हो रही बात यहाँ तक? चलिए अब आने वाली इमेज पर बढ़ते हैं, तैयार रहिए आपके सामने। अब इस इमेज को देख करके मैं आपको हिंट दूंगा साथ साथ, आप वैसे वैसे सोचना, ठीक है, शाबाश, और हंसते खेलते हुए करेंगे बिल्कुल मजे में। क्लियर हो रही बात यहाँ तक? अगली इमेज, ओहो, यहाँ पर ये जो भाई साहब हैं वो किसी जो गेट है ना मेरे घर वाला, उसको क्या कर रहे हैं, कुछ काट काट रहे हैं। मतलब काट, जब किसी भी चीज़ को कट किया जाता है तो क्या हो सकता है वह, जाहिर सी बात है छोटा होगा वो। क्लियर हो रही है बात यहाँ तक? तो यहाँ पर गेट को ये भाई साहब जो हैं, जो जनाब जो हैं, वो मेरे से बिना पूछे क्या कर रहे हैं, मेरे गेट को काट रहे हैं, छोटा कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, छोटा कर रहे हैं। इमेज को देखो, ध्यान दो अपने माइंड पर, अपने माइंड पर जोर दो, इमेज को देखो और बोलो क्या कर रहे हैं, गेट को छोटा कर रहे हैं। सर अब वर्ड लगा दीजिए, नेक्स्ट स्लाइड। ओके शाबाश। अब आपके सामने स्लाइड आ गई है, है ना, ये थोड़ा सा बड़ा हो सकता है, ओके ओके ठीक है ठीक है, जो वर्ड वाला वो दिख रहा होगा ना, ठीक है। हाँ, तो अब आपके सामने वर्ड आ गया आपके, इसको बोलते हैं सकिंट। क्या बोलते हैं इसको? सकिंट, है ना। मैं आपको बता देता हूँ, ये हमारे सामने वर्ड है सकिंट, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है? किसी भी चीज को छोटा करना या संक्षिप्त, छोटा करना या संक्षिप्त। क्लियर हो रही है बात यहाँ तक? ठीक है। अब आपने समझा कि इस वर्ड से पहले ये इमेज को क्यों लाया गया था, क्योंकि हमने क्या काम किया था, उसको छोटा कर दिया था। क्लियर हो रही है बात यहाँ तक? याद करने का इसका जो ट्रिक है वो याद कर लीजिए, हिंट, है ना। सेकंड से कैसे साउंड आ रही है? हिंट जैसी। सेकंड से कैसे साउंड आ रही है? हिंट जैसी। और हिंट क्या करता है? किसी भी चीज को छोटा कर देता है। कहते हैं ना उसका हिंट दे दो मुझे, उस वाले आंसर का मुझे हिंट दे दो। जैसे पेपर में बैठते हो आगे नकल करते हो थोड़ी बहुत, बोलते हो कि हाँ भाई पिंटू भाई थोड़ा सा बता देना, हिंट दे देना उस वाले आंसर का। तो हिंट क्या करता है? किसी भी चीज को छोटा कर देता है। इसके सिनोनिम पर आएंगे तो बोलेंगे कंसाइज, छोटा करना, टर्स मतलब छोटा करना। क्लियर हो रही है बात यहाँ तक? एंटोनिम पर आएंगे तो लेंथी, है ना, लेंथी है, बड़ा करना। और दूसरा है आपका पोलाइट। यहाँ पर पोलाइट यहाँ पर गलत है, आप इसको क्या कर लीजिए, प्रोलॉन्ग कर लीजिए। उसके लिए, उसके लिए क्या कर लीजिए आप, प्रोलॉन्ग। प्रोलॉन्ग, प्रोलॉन्ग का क्या मतलब होता है? किसी भी चीज को क्या करना, बड़ा कर देना। तो एंटोनिम क्या हो जाएगा यहाँ पर हमारा, प्रोलॉन्ग। क्लियर हो रही है बात यहाँ तक? तो ये इसके सिनोनिम एंटोनिम आपको बता दिए। पोलाइट को काट करके आप प्रोलॉन्ग कर लीजिएगा। एग्जाम्पल यहाँ पर, keep your head, keep your head, keep sorry keep your letter succinct and to the point. वो बोल रहा है कि अपना जो लेटर है उसको कैसा करो, छोटा रख, संक्षिप्त रखो और टू द पॉइंट, यानी कि बिल्कुल पॉइंट का, बिल्कुल टू द पॉइंट, बिल्कुल ज़्यादा उसमें फालतू बकवास नहीं होनी चाहिए। क्लियर हो रही है बात? यहाँ तो आगे बढ़ते हैं सर, नेक्स्ट, नेक्स्ट उसकी तरफ, इमेज की तरफ। बहुत बढ़िया, अगली इमेज आपके सामने है। अरे भैया क्या हो गया, क्यों उदास हो रहे हो, कौन छोड़कर चला गया? अब इसको देखो क्या हो रहा है। आप इसकी इमेज को देख करके सोचो, ये हंस रहा है ना, ना, ये खुश हो रहा है ना, ना, साफ साफ बता रही है इसकी इमेज, ये क्या कर रहा है, ये दुखी हो रहा है, परेशान हो रहा है। इतना हमें हिंट मिल गया। इमेज को सोचो, दुखी हो रहा है, परेशान हो रहा है। सर स्लाइड बदल दीजिए, शाबाश। नहीं वो वर्ड वाली होगी ना इसकी, वर्ड वर्ड, हाँ ये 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 वाली लगनी है, डेस्पेयर वाली। हाँ अब आ गई ना, हाँ तो अब सही है। अब आपके सामने आ गया डेस्पेयर। हम्म, अब मेरी बात समझिए। तो आपने देखा पहले कि वो भाई साहब कैसे थे, उदास से थे, परेशान से थे। अब क्या है इसके सामने, इसके स-, इसके साथ रिलेटेड वर्ड आ गए हैं। अब देखते हैं वर्ड के बारे में क्या क्या लिख रखा है। तो वर्ड आया है इस रोते वाले भाई साहब के लिए डेस्पेयर। क्या आया आपके सामने? डेस्पेयर। डेस्पेयर का क्या मतलब होता है? उदास। क्या होता है? उदास। याद करने का तरीका थोड़ा सा फनी हो सकता है।
भैया शादी, ओ जॉब, सरकारी जॉब नहीं लगेगी ना, जॉब नहीं लगेगी तो क्या है, पेयर नहीं बन पाएगा। हमेशा कैसे रहोगे, सिंगल रहोगे। और कैसे रहोगे फिर उदास के काश पढ़ लेता तो आज जो है मेरी शादी हो जाती। तो क्या हो जाती मेरी शादी। इस शादी की बड़ी चिंता रहती होगी आपको, तो याद रखना अगर पढ़ोगे जॉब लगेगी तो आराम से कैसे हो जाओगे, पेयर बन जाएगा तुम्हारा, वरना तो कैसे रहोगे हमेशा डैश पेयर। क्लियर हो रही है बात यहाँ तक। सिनोनिम पर आएंगे तो ग्लूम, सोरो इसके सिनोनिम है। एंटोनियम यहाँ पर है चीयर और जॉय, मतलब कि खुश होना, बहुत ज़्यादा प्रसन्न होना। एग्जाम्पल यहाँ पर दे रखा है, एग्जाम्पल डी जो है वो सही कर लीजिएगा, एक्स्ट्रा लिख गया है। They are in despair about the money they have lost, मतलब अपने जो उन्होंने पैसे खो दिए उसको लेकर के वो कैसे थे, उदास थे। चलिए आगे बढ़ते हैं सर, शाबाश। तो अगली इमेज आपके सामने देखते हैं, आपकी अगली इमेज क्या कह रही है। ओहो आज मेरे यार की शादी है, क्या बात है, ऐसा तो डांस आपने किया ही होगा है ना, आज मेरे यार की शादी है, ऐसे खूब धूमधाम से आपने डांस किया होगा। तो अब तो समझ गए होगे कि सर कुछ ना कुछ इस इमेज को देख करके हमारे माइंड में एक चीज तो आ रही है कि भाई साहब कि हमने क्या है शादी में खूब मस्ती की है, खूब डांस किया है, खूब धूमधाम से चीजों को एंजॉय किया है। तो इमेज आई, माइंड ने काम किया, माइंड ने बोला कि हाँ कुछ खुशी की बात हो रही है, धूमधाम की बात हो रही है। तो सर आप वर्ड लगा देंगे नेक्स्ट स्लाइड, ठीक है। थोड़ा सा आगे पीछे हो गया था, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब आपके सामने जो आ चुका है वो है आपका पॉम्प। पॉम्प जैसे कि मैंने आपको बताया था आज मेरे यार की शादी है, मतलब धूमधाम है ना। तो समझ रहे हो ना मेरी बात, तो याद हो गया आपको क्या है पॉम्प। पॉम्प मतलब क्या होता है, धूमधाम। क्या होता है आपका, धूमधाम। क्लियर हो रही है बात यहाँ तक? याद करने की इसकी सबसे अच्छी ट्रिक है, कोई ट्रिक नहीं है, आप आराम से याद कर सकते हो। शादी बारात में क्या बजते हैं, भोंपू पोंपू, ऐसे याद कर लेना। तो जब भोंपू भोंपू बजते हैं ना तो क्या होता है, खुशी का माहौल होता है, धूमधाम होता है, सब कुछ बहुत बढ़िया होता है। क्लियर? तो यहाँ से आप याद कर लोगे। सिनोनिम पर आएंगे तो हमारा यहाँ पर है ग्रैंडियर और स्प्लेंडर। ग्रैंडियर का जो मतलब होता है वो होता है आपका वैभव। क्या होता है आपका ग्रैंडियर का मतलब, वैभव, ठीक है। और दूसरा वर्ड दे रखा है आपको स्प्लेंडर। स्प्लेंडर का मतलब क्या होता है, शानदार। स्प्लेंडर बाइक से याद कर लेना उसको, स्प्लेंडर बाइक से उसको शानदार याद कर लेना, ठीक है। उसके बाद आते हैं इसके एंटोनियम पर। एंटोनियम आपका दे रखा है यहाँ पर सिंप्लिसिटी और डलनेस, मतलब सादा सिंपल और बोरिंग सा। तो क्या हो गया, इसका अपोजिट हो गया। Example, he his ceremony was conducted with great pomp. उसकी जो सेरेमनी है वो बहुत अच्छे से मनाई गई, बिल्कुल धूमधाम से। क्लियर हो रही बात यहाँ तक? शाबाश। तो अगले आ, अगली इमेज की तैयार रही है। अब देखिए आपके सामने क्या इमेज आने वाली है। सोचिए इसके बारे में क्या है, है ना, सोचिए इसके बारे में क्या है। शाबाश, वेरी गुड वेरी गुड, बहुत अच्छे, वेरी गुड, शाबाश। अब जरा देखिए ये चोर क्या कर रहा है भाई, लेकर भाग रहा है आपका सामान। क्या कर रहा है आपका सामान लेकर के भाग रहा है। पकड़ लेना है इसको, कहाँ जहां पर भी ये दिखाई दे तुरंत दबोच लेना। तो ये क्या कर रहा है, भाग रहा है, सामान लेकर के भाग रहा है। तो यहां से हम नई बात बना सकते हैं। क्या बना सकते हैं, ये चोर जो है वो क्या हो रहा है, फरार हो रहा है। सर लगाएंगे वर्ड फ्ली। हाँ, अब आपके सामने वर्ड आ गया। देखिए ये आपके सामने क्या आ गया, चोर के लिए जो सबसे शानदार वर्ड हो वो क्या होगा आपका, फ्ली। फ्ली का मतलब क्या होता है, फरार हो जाना। क्या होता है, फरार हो जाना। तो ये देखिए इमेज का कितना फायदा होता है, आपके माइंड पे जोर पड़ेगा, जोर पड़ेगा तो आपके अंदर एक क्यूरियोसिटी आएगी, भाई क्या हो सकता है, ये इमेज क्या बता रही है, थीफ के बारे में बता रही है, चोरी के बारे में बता रही है, कुछ तो आएगा, माइंड तो हिलेगा आपका, बस इतना ही बहुत है। क्लियर हो रही बात यहाँ तक? तो फ्ली यहाँ से बन गया हमारा। अब इसके बारे में पढ़ते हैं। सिनोनिम है यहाँ पर एब्सॉल्व और एब्सकॉन्ड। तो याद रखेंगे ये क्या है, इसका सिनोनिम है, दोनों का मतलब होता है भाग जाना, फरार हो जाना। एंटोनियम इसका यहाँ पर स्टे, रुकना या आना। तो ये तो क्या होगा, इसके ऑपोजिट हो गए। एग्जाम्पल पर आएंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है he was caught trying to flee from the jail. वो पकड़ा गया जब वो कोशिश कर रहा था जेल से भागने की। तो समझ में आई आपके बात? अब सर इमेज लगा देंगे, ठीक है। तो अगली इमेज आपके सामने आ गई है। फिर से सोचो, फिर से ऐसा ही कोई कोर्ट वाली चीज आ गई है, क्या हो सकता है आपका। जैसे आपका पहले आया था, आपने बता दिया था भाई ऐसे वैसे होगा, अब आपके सामने फिर से इमेज आ गई है। ये बहुत जबरदस्त तरीका है, याद रखिए। ये ज्यादातर फॉरेनर में जहाँ पर इंग्लिश सिखाई जाती है, वोकैबुलरी याद कराई जाती है, वहां से ये तरीका, मतलब वहां पर इस चीजों पर काम करते हैं वो लोग, इन चीजों पर काम करते हैं। तो हम भी क्यों ना आगे बढ़ें, है ना। जो आगे बढ़ रहा है उनकी चीजों को देखो, एब्जॉर्ब करो कि दुनिया आगे क्यों बढ़ रही है, किस तरीके से नए तरीके से पढ़ाई को ला सकते हैं, क्या चेंजमेंट ला सकते हैं अपनी पढ़ाई में। तो ये चीजों पर काम करके देखते हैं, एक्सपेरिमेंट ही तो कर रहे हैं। जैसा था क्या होगा, अगर आपको अच्छा नहीं लगा बता दो कि सर ये अच्छा नहीं है, मजा नहीं आया, तो मैं क्या करते अपने पूरे पुराने रूटीन पर आ जाऊंगा। लेकिन एक्सपेरिमेंट तो करना है ना। लेकिन मुझे उम्मीद है कि ये तरीका सबसे बेहतर है। क्लियर हो रही बात यहाँ तक? तो इमेज आई आपके सामने, आपने सोचा कि यहाँ पर क्या हो सकता है। अब मैं सर से बोलूंगा, सर क्या कहते हैं आप वर्ड लगा दीजिए ताकि हम आगे बढ़ें। चलिए शाबाश, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड। अब देखिए आपके सामने जज साहब कैसे क्या करते हैं। आपने बहुत सारी मूवी में देखा होगा जज साहब क्या बोलते हैं, द कोर्ट इज एडजर्न्ड, और ऐसे दो तीन बार हथौड़ा पीट देते हैं। कभी उनके पास में मजा आ जाना, कभी सर पे ही मार दें, है ना। तो क्या होता है वो जज साहब क्या करते हैं, क्या बोलते हैं, बोलते हैं द कोर्ट इज एडजर्न्ड। आज समझ में आ गया होगा जज साहब क्या पीछे बोलते हैं, अजीब सा। ये अजीब सा कुछ नहीं है, ये आपका एडजर्न है, जिसका मतलब क्या होता है, स्थगित कर देना, स्थगित करना, मतलब कि अब जो है कोर्ट जो है वो आपकी स्थगित हो गई है, बंद हो गई है, रुक गई है, कल आ करना, फिर से अपने केस को चालू करना। तो सिनोनिम पर आएंगे, यहाँ पर आपका सिनोनिम दे रखा है, यहाँ पर पोस्टपोन मतलब आगे बढ़ाना, पोस्टपोन कर देना, डिले मतलब वही देर करना, आगे बढ़ाना। सिनोनिम है यहाँ पर आपका कंटिन्यू, कंटिन्यू करना किसी चीज को, और हरी मतलब जल्दी करना। तो ये क्या होगा, इसके अपोजिट हो गए। एग्जाम्पल पर आएंगे तो यहाँ पर वही एग्जाम्पल रखा है मैंने जानबूझ के ताकि आपको याद रहे, क्योंकि आपने ये सुना है the court is adjourned. Clear हो रही है बात यहाँ तक? चलिए सर आगे बढ़ते हैं अगली इमेज पर। चलिए अब देखिए आपके सामने अगली इमेज आ गई है। अब सोचिए क्या हो सकता है। आपने बहुत सुना होगा शिफ्ट, मेरे को बड़े होकर शिफ्ट गाड़ी लेनी है, जब मेरी नौकरी लग जाएगी तो मैं शिफ्ट गाड़ी लूंगा। शिफ्ट कभी सोचा है ये शिफ्ट का नाम क्यों शिफ्ट रखा गया है? कभी सोचा, कभी माइंड में ध्यान दिया ये शिफ्ट का नाम, ये शिफ्ट क्यों रखा गया है? उसका एक रीजन है। शिफ्ट का आपका मतलब होता है बहुत ज्यादा फास्ट, तेज। तो सर वर्ड लगा देंगे, फिर इसके बारे में बात करेंगे। चलिए अब देखिए आपके सामने वर्ड आ गया है ना, तो ये आपके सामने वर्ड आया आपका शिफ्ट। अब, अब मेरी बात जरा ध्यान समझिए, तो ये जो शिफ्ट वर्ड है वो उन्होंने ऐसे ही नाम नहीं रख दिया, कहीं से भी उठा के रख दिया। शिफ्ट का मतलब होता है बहुत ज्यादा तेज या फुर्तीला, तेज या फुर्तीला। हमेशा किसी नाम के पीछे कोई ना कोई रीजन होता है, ठीक है। अब देखिए अगर मैं इसके बारे में बात करूं, इसके सिनोनिम एंटोनियम के बारे में, तो यहाँ पर रखा है एजाइल, फुर्तीला, निम्बल, तेज। निम्बल के लिए मैंने आपको याद कराई थी ट्रिक, है ना, जिसने दो मिनट की मैगी वो कैप देखी है उसको पता होगा। निम्बल के लिए क्या कराया था मैंने, नींबू, नींबू पानी, नींबू प्लस एबल, ये मैंने लिखाया था आपको। तो क्या याद कराया था आपको कि नींबू पानी पी करके आप क्या हो गए हो, एबल हो गए हो, फुर्तीले हो गए हो। गर्मी में नींबू पानी मिल जाए तो मजा आ जाता है। क्लियर हो रही बात यहाँ तक? चलिए उसके बाद सिनोनिम है यहाँ पर, सिनोनिम ये ऊपर नीचे हो गया है, जो ऊपर है आपका वो क्या है आपका सिनोनिम है। मैं आपको फिर से बता दूं, निम्बल और एजाइल है ना, ये टाइपिंग में थोड़ी सी एरर हो जाती है। ये क्या है आपके सिनोनिम है, ठीक है। और एंटोनियम क्या है आपके, एंटोनियम आपके यहाँ पर दे रखे हैं स्लगिश और स्लो। क्या दे रखे हैं आपके, स्लगिश, स्लगिश मतलब कि बहुत ज़्यादा सुस्त, और स्लो, ये क्या है आपके ओपोजिट हैं, ये क्या है आपके एंटोनियम से। क्लियर हो रही है बात यहाँ तक? क्लियर हो रही है बात यहाँ तक? चलिए उसके बाद एग्जाम्पल है he shift to hear but slow to speak, यानी कि वो कैसा है, सुनने में तो तेज है लेकिन बोलने में कैसा है, स्लो है। चलिए सर नेक्स्ट इमेज की तरफ बढ़ते हैं। हाँ तो अब आपके सामने आ गए हैं हमारे लॉयन भाई साहब, जो कैसे हैं, बहुत ज्यादा कैसे हो रहे हैं, सुस्त सुस्त से पड़े हैं, सो रहे हैं, मतलब कोई चिंता ही नहीं है। तो इस इमेज को देख करके आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर जो वर्ड अब आने वाला है, जो वर्ड अब आने वाला है इसके बाद वो क्या बताएगा, आलस को बताएगा। किसको बताएगा, आलस को। तो चलो सर इस सर से मैं बोलूंगा सर नेक्स्ट वर्ड लगा देंगे।
अब देखिए आपके सामने जो है वर्ड आ गया है, ठीक है, इससे रिलेटेड जो वर्ड है, तो इससे रिलेटेड वर्ड जो है आपका क्या है, आपका टार्डी। क्या है आपका? टार्डी, ठीक है। तो ये जो लॉयन भाई साहब थे वो कैसे थे? टार्डी थे। अरे पड़े हुए हैं ऐसी, है ना, आप मत करना, पेपरों का टाइम आ रहा है, उठ जाना शेर की तरह, शेर की तरह भूखे होकर पढ़ाई की किताबों को खा जाना, मतलब अच्छे से पढ़ लेना, ऐसे सुस्त मत पढ़ना, जो सुस्त है वो कैसा हो जाएगा, पीछे हो जाएगा। तो आपको टार्डी नहीं होना है उस सो, रोज सोते हुए शेर की तरह, जैसे कि मैंने आपको अभी दिखाया था। तो इसका मतलब क्या है? सुस्त। क्लियर हो रही है बात यहाँ तक? सुस्त। क्लियर हो रही है बात? तो इसके बारे में जो बता रखा है, यहाँ पर बता रखा है, सिनोनिम दे रखा है इसका स्लगिश और डिले, मतलब स्लगिश आलस, डिले देर, है ना। एंटोनियम है यहाँ पर पंचुअल, जैसे कहते हैं ना आपको पंचुअल होना चाहिए, बिल्कुल नियमित होना चाहिए, और रेडी मतलब बिल्कुल तैयार। तो ये क्या हो गया यहाँ पर, इसका एंटोनियम हो गई। Example, my friend is very tardy in nature, मेरा जो फ्रेंड है वो कैसा है, वो ज़्यादा कैसा है, सुस्त है। तो टार्डी को याद करने की एक ट्रिक और याद आ गई है मेरे को। टार्डी को आप या, याद कर लीजिएगा टायर्ड से। टायर्ड मतलब क्या होता है, सुस्त। तो आप इसको यहाँ से याद कर लेंगे, टार्डी को याद कर लेंगे आप यहाँ से टार्डी। तो आज हमने क्या काम किया, आज हमने एक इमेज ली, इमेज लेकर आपके माइंड पर जोर डाला गया, उसको बोलते हैं विजुलाइज करो और याद करो। मतलब इमेज आपके सामने रखी पहले, फिर उस इमेज से रिलेटेड वर्ड रखा। यकीन मानिए आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा इस नए तरीके से। अगर ये नया कॉन्सेप्ट आपको पसंद आया, मजा आया आपको, तो सभी लोग लाइक करेंगे बहुत अच्छे से, पूरे दिल से, पूरी मेहनत से आपके लिए काम किया गया है। और कमेंट सेक्शन में जाकर के जरूर बताएंगे इस बात को कि हाँ सर ये जो तरीका है ये ज़बरदस्त है, बिंदास है, कमाल का है, और आप ऐसा ही लेकर के आइए, हम इसमें मज़ा आता है। और ये जो वोकेबलरी है वो बिल्कुल बहुत अच्छी है, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करो, चाहे आप ssc की, चाहे आप NDA, air force, CDS, किसी भी आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वोकेबलरी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए बस आपसे बोलूँगा, उम्मीद करता हूँ आपने क्लास को बहुत इंजॉय किया होगा। तो मिलेंगे आपसे आने वाली आपकी अगली क्लास में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और गुनगुनाते रहिए।